करवा चौट के दिन नायवाईता की हुई संदिक्द हालत ने मौत के मामले में पुलिस ने पाँच लोगों पर अप्राद दर्श कर लिया है इसमसे चार लोगों को गिरिफतार कर पुलिस ने न्याले में पेश किया जहां से उन्हें जेल भी बेश दिया गया कटना के बाद मौके पर पहुंचे माई के पक्ष के लोगों उनमें काफी हाक रोज था और उन्होंने जम कर हंगामा भी किया था। पताया गया कि मृत्रिका की शादी एक वर्ष पूर भी हुई थी। इस पूरे मामले को गंबीरता से लेते हुए CSP शिवाली चतुवेदी दौरा मामले की जाच की गई थी और जाच रिपोर्ट के बाद विश्विद्याले थाने में पती सास ससुर्ध ननंद और मौसी सास के विरुद अपराद दर्च कर चार आरोपियों की गिरिफतारी की ग इक नममबर को एक टौरा में एक नव विवायता आरती तिवारी दौरा आत्महत्या की गई है आत्महत्या है यह कुछ और है इसकी जाच की जाएगी उसमें संदिग परिस्थितियों में वो पाई गई थी और मारगे जाच के दौरा ने इसमें जब चीजे सामने आई तो उसमें दहेश प्रताड़ना के संबंध में चीजे पाए गए और माय की पक्ष ने बताया कि सस्राल पक्ष के द्वारा राशी रुपए एक लाख और चार पईया वहन की मांग की जा रही थी जिसके कारण सस्राल पक्ष वालों पर काइमी की जिए गटना एक नवंबर की थी इस दिन करवा जोट भी था है अब आगे जैसे भी परिस्थितिया रहेंगी उसके अनसरकारवाई की जाएगी इसमें पांच आरूपी बनाए गए हैं म्रतिका के पती को सास को ससुर को और नननत को और साथी एक मोसी थी उनको आरूपी बनाए गया है और अभी वर्तवान चार आरूपियों को गिरफतार कर लिया गया है जी हाँ प्रतार्णा का आरूप है इसी के आधार पर ही इसमें कारवाही की गई है और आरूपियों की गिरफतारी की गई है